Hello everybody, welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक ठाक होंगे और हेल्दी होंगे। मैं आपकी अपनी मनदीप कौर पन्नू। आज हम देखेंगे कि टूरिस्ट वीज़ा, जो अब कनाडा का टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं, कितना PROCESSING TIME है, हमें इस टाइम अप्लाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, क्योंकि अभी कोरोना का टाइम चल रहा है और टेक्निकली देखा जाए तो कनाडा में, अ, जो ओंटारियो प्रोविंस है वहाँ लॉकडाउन हो चुका है। तो अभी हम चेक करते हैं कितना PROCESSING TIME है, कि ये टाइम बेस्ट है कि हम टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करें या नहीं करें, या थोड़ा देर रुक के टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करें। तो आज चेक करते हैं डायरेक्टली वेबसाइट पर। फर्स्ट ऑफ हम कनाडा की वेबसाइट पर ही चले गए हैं। आप कनाडा डॉट सी एन पर ख़ुद भी जा सकते हैं। यहाँ पर अब हम अप्लाई करना है, हमने जैसे ट्रैवल और टूरिस्ट पे देखना है, चेक करना है कितना PROCESSING TIME है टूरिस्ट वीज़ा कनाडा का, जो विजिटर वीज़ा होता है, काफ़ी लोग जाना चाहते हैं। जो ये आउटसाइड जो कनाडा का हम बैठ के जैसे इंडिया में अप्लाई कर रहे हैं तो हम आउटसाइड कर रहे हैं, तो क्या PROCESSING TIME है। मोस्टली देखें तो विजिटर वीज़ा, और इसे खुद भी आप चेक कर सकते हैं, अप्लाई विजिटर वीज़ा। इसकी जो फीस है वो है कनाडा के डॉलर वन हंड्रेड डॉलर, यानी कि सौ डॉलर है। और इसका PROCESSING TIME है कंट्री टू कंट्री वेरी करता है। ये आप खुद भी अप्लाई कर सकते हैं अगर आप हमसे अप्लाई करवाना चाहते हैं तो, पर अभी इज़ नॉट बेस्ट टाइम कि आप टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करें। थोड़ा सा अब यहाँ हम लोग लगाते हैं टेम्प्रेरी एप्लीकेशन कौन सा है, आउटसाइड कनाडा, कहाँ से अप्लाई कर रहे हैं, इंडिया से। इसका PROCESSING TIME अभी आएगा जो करंटली चल रहा है, ये आ गया है दो सौ टू फिफ्टी डेज, यानी कि 250 डे लग रहे हैं टूरिस्ट वीज़ा की एप्लीकेशन को, यानी कि एम्बेसी में जो प्रोसेस है टूरिस्ट वीज़ा का बहुत ज़्यादा डिले है। आपके लिए कोई बेस्ट टाइम नहीं है कि आप टूरिस्ट वीज़ा आप अप्लाई करें, क्योंकि आप देखिए PROCESSING TIME 250 डे, 250 डेज़, यानी कि 250 डेज़ हो गए, यानी कि आधा साल ही निकल गया, पूरा साल ही निकल गया। तो मैं आपको एडवाइस करूँगी कि प्लीज़ अभी ना अप्लाई करिए, थोड़ा सा टाइम लगेगा। अभी जो ये कोरोना वायरस करके थोड़ा सा जब तक ये सब कुछ ठीक नहीं हो जाता है, उसके बाद PROCESSING TIME कम होगा, तब हम टूरिस्ट वीज़ा कनाडा का अप्लाई करें तो बेस्ट टाइम होगा। ये आप खुद भी जा, जाके चेक कर सकते हो।
Canada dot C N Canada की वेबसाइट पर। तो ये है टूरिस्ट वीज़ा। अगर कोई कनाडा का अप्लाई कर रहा है इंडिया से तो उसका इतना टाइम है। अगर हम और किसी कंट्री से अप्लाई करते हैं, जैसे हम लिख देते हैं साइप्रस, तो साइप्रस से कितना टाइम लगेगा, क्योंकि हर कंट्री को वेरी टू वेरी कर रहा है ये। साइप्रस सी से आएगा आगे में, ये साइप्रस से डाल दिया है और यहाँ कर देते हैं टू थर्टी नाइन डेज़, यानी कि वहाँ से भी ज़्यादा टाइम लग रहा है। तो सभी का प्रोसेसिंग आप जैसे सिंगापुर से ही देख लेते हैं, one forty, one forty nine days, इतने डेज़ लगेंगे। तो यानी कि काफ़ी प्रोसेसिंग जो एम्बेसी की है वो अभी स्लो हो चुकी है कोरोना वायरस करके। आपको मैंने पहले ही बताया कि कनाडा में अभी लॉकडाउन लगा हुआ है, तो it is not right time कि आप अभी टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करें, थोड़ा सा वेट करिए। और जैसे ही इन फ्यूचर कोई अपडेट आती है इमिग्रेशन के, वो साथ इस चैनल पर शेयर करी जाएगी। अगर आपको टूरिस्ट वीज़ा रिलेटिव कोई प्रॉब्लम आ रही है, क्वेश्चंस है, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, तो आपको बेस्ट एडवाइस मिलेगी। तो ये मेरी वीडियो थी, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, शेयर ज़रूर करिए। Thank you so much.